नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम लोग बलूट के एक ऐसे निर्माता निर्देशक के बारें बात करने वाले हैं जिनका आज है पुनिति थी जिया हम लोग बात कर रहे हैं सुप्रसीद निर्माता निर्देशक मुकुल अनन जिस सहाब का आज ही की दिन सुप्रसीद निर्माता निर्देशक मुकुल अनन जी इस दुनिया से अलविदा कहे गए थे तो आज हम लोग मुकुल आनन सहाब को भावपूर स्रधान जली देते हुए मुकुल आनन सहाब के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं मुकुल आनन सहाब का जनाम 11 अक्टूबर 1951 को हुआ था और मुकुल आनन जी एक फिलम निर्देशक वा निर्माता थे वह अभिनेता और निर्देशक टिनू आनन के चचेरे भाई इंदर राज आनन के भतिजे थे और मुकुल आनन जी ने अपनी फिलम केरियर की शुरूआत 1984 की फिलम कानून क्या करेगा से किया था और इनकी दूसरी फिलम एतबार था जो 1985 में रिलिज हुआ जो अलफ्रेड हिच कॉक के क्लासिक डायाल एम फार मडर से प्रेरित थी और फिलिम जिसने पहली बार उन्हें मान्यता प्राप्त की वह माकाव्य फिलम सल्तनाथ जो 1986 में रिलिज हुई थी जो पहली बार वास्तविक जीवन के पिता और बेटे धर्मेंदर और सनी दोल को एक साथ लाया और अभिनत्री जुही चावला का परिचाह दिया उसी साल आनन्द जी ने थ्रिलर में मय बलवान को भी निर्देशित किया जो हीट गाने रॉक एंड रोल और हला गुला के लिए जाना जाता है उनकी पहली बाक्स आपिस की सफलता इंसाप थी जो 1987 में रिलिज हुआ और विनत्खना को एक अंत्राल के बाद फिलमों के लि ठाकूर के गुसे में चितरान के लिए प्रसंसा की और इस बिंदू पर मुकूल आनन जी को बड़े पैमाने पर एक कुसल निर्देशक मना जाता है जिन्होंने बहुत वादा किया था लेकिन किसी तरह ठो सफलताओं को निभाने में काम्याब नहीं रहे और इस फिलम के ब अमिताब बचन सहाब को जियां राष्टे पुरुस्कार मिला और इसके साथ 1991 की फिलम हम यह फिलम भी काफी जादा लोगपरी हुआ था और इन फिलमों के साथ इखून का करज और 1992 की फिलम फुदा गवा जियां यह फिलम तो आप लोग को यादी होगा जो सुपर डुप हिट हुई थे और 65 की फिलम तुरी मुरती तो यादी होगा इस फिलम का निरधेशक मुक उननंसा भी थे Wallace की अर इनकी अर्यलिज फिलम ठा और इसके साथ ही आखरी फिलम ठा और मुक उननने 1996 की फिलम सिना को निर्माता के रूप में भी जिहां काम किया जिसे दर्शकों ने खुब पसंद किया और मुकुल अनन जी की साधी अनिता से हुई थी और अलिसका और मिखाइल नाम के दो बच्चे थे और 7 सितंबर 1997 को मुकुल अनन जी का हाट अटेक से निधन हो गया पूरा हो गया था और मरने के बाद फिलम अधुरी रहे गई और मुकुल की अधिकारी विबसाइट पर जो मुकुल ने फिलम के लिए सूट किया था उसके प्रोमो वीडियो और क्लिप बाद में देखा गया जिया भले ही आज मुकुल अनन जी हमारे बीच नहीं है जिसका भी रहें खुश रहें अब आद रहें हम लोगों की यही दुआ है तो वाज हम लोगों बात की बलूट के सुप्रसीद निर्माता निर्देताक मुकुल अनन्द सहब का तो और इसी तरह के जनकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब की हैं तो प्लीज दोस्तों हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक की हैं तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा थांकि दोस्तों हमारे वीडियो वाचिंग करने के लिए